आपको थीम्स कैसे आइडेंटिफाई करनी है, टेम्पलेट्स क्या होने चाहिए, इंट्रोडक्शन राइटिंग की स्टाइल क्या है, कंक्लूजन क्या है, नहीं आता तो कैसे एड्रेस करना है, टाइम कैसे मैनेज करना है। तो सबसे पहले मैं अभी Mains Answer Writing की बात कर रहा हूँ। लेट से हमने पहले ये फाइनलाइज कर लिया कि यार पीवाई की तो मेरे को लगाने पड़ेंगे, एक टेस्ट सीरीज मेरे को देखनी पड़ेगी। इसके ऊपर आता है कि उसको लगाने के लिए अब मेरे को कुछ कंटेंट होना चाहिए मेरे पास, और सेकंड मेरे पास आर्ट होनी चाहिए, कला होनी चाहिए आंसर राइटिंग की। भाई मैंने बताया उसमें दिक्कत होगी और ये आर्ट समझने में दिक्कत होगी, क्योंकि फिर आपको ये पूरा रटना पड़ेगा, देन आपको नीचे वाली लेयर भी पूरी नहीं होती। तो एक पूरा फ्लो है, तो कोई गाइड करने वाला होना चाहिए कि भाई कैसे करना है।
Hello everyone, welcome to Sunya IAS and welcome to this podcast. So agenda for today's podcast will be to provide a direction to your preparation. Now to discuss this, I have with me one of the most fabulous faculties, mentor, my friend and आपके प्यारे Sugam sir. Now before starting this podcast, I would like to tell you that me and Sugam, we are friends since our college days. मतलब same batch में थे हम and uh, we have seen lots of things in the UPSC preparation together. Now the, the discussion might go a bit informal here, so please bear with it. Now let's start the discussion. So Sugam, uh, if I ask you, what is that one thing that is the biggest problem with students these days in their preparation?
Like पूरी preparation में,
पूरी preparation में क्या वो एक ऐसी चीज है जो सबसे बड़ी दिक्कत है
लाइक सिलेबस में या preparation के दौरान?
preparation के दौरान?
सबसे बड़ी दिक्कत अगर मैं एक वर्ड में बोलूं is to maintain consistency.
अच्छा।
मतलब बच्चा स्टार्ट करता है, consistency in terms of yearly consistency, monthly consistency and even daily consistency.
हम्म। hmm.
मान लो अगर मैं daily consistency की बात करूं, मैं पढ़ने बैठा, अब हो सकता है मैंने चार घंटे लगातार पढ़ाई कर ली, फिर मेरा ब्रेक हो गया, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मैं monthly consistency की बात करूं या weekly consistency की बात करूं, तो हफ्ते में तीन दिन पढ़ाई कर रहे हैं, चार दिन अच्छे से पढ़ाई नहीं हो पा रही।
हम्म।
अब मैं ईयरली consistency की बात करूं तो वही सेम चीज़ें मैंने, हो सकता है पहला रिवीजन मेरा बहुत तगड़ा हो गया, बहुत अच्छे से हो गया, बट फिर सब्सिक्वेंट रिवीजन्स में चीज़ें दिक्कत में चली गई।
हम्म, सही बात है। हम्म। हम्म। हम्म।
तो तब अगर एक शब्द में बयान किया जाए तो consistency है।
अच्छा, तो अब ये जो कंसिस्टेंटली consistency वाली दिक्कत बताई है, ये क्यों हो रही है? मतलब what is the biggest reason कि ये दिक्कत सब बच्चे फेस कर रहे हैं?
अगर मैं इस पे बोलूं तो इसके मेरे हिसाब से कुछ तीन मेजर रीजंस हैं। सबसे पहला और फॉरमोस्ट रीजन जो consistency ना मेंटेन करने का है, डायरेक्शनलेसनेस।
बच्चे को direction ही नहीं है। अब direction बहुत तरीके की होती है ना, बीट सब्जेक्ट में direction, बीट preparation के दौरान direction, बीट क्वेश्चन सॉल्व करने में direction, तो direction ही नहीं है। पॉलिटी उठाई, इस टाइम पे पॉलिटी उठा रहे हैं, चालीस पैंतालीस दिन पॉलिटी चल रही है। अब आप ये देखो कि आपके वो चालीस पैंतालीस दिन तो गए, फिर आपके पास और तेईस चौबीस सब्जेक्ट बचते हैं जो आपको करने हैं, इंक्लूडिंग उसमें बहुत मेजर मेजर चीजें आती हैं, आपके ऑप्शनल के पेपर्स हो जाते हैं, सी सेट एक अलग बड़ा चंक है, Current Affairs एक बड़ा अलग चंक है। तो बच्चों के पास direction ही नहीं है क्या चीज कितने टाइम में होनी चाहिए, है ना, then कैसे होनी चाहिए। तो सेकंड जो मेजर मुद्दा है अभी consistency ना मेंटेन करने का, वो है कि बच्चों को ये नहीं पता कि कौन सी चीज कहाँ से कर लेंगे कि preparation comprehensive हो जाएगी। अब comprehensive preparation के अलग अलग मायने हैं बच्चों के लिए। कुछ बच्चों के लिए comprehensive comprehensive preparation होती है कि भाई मैंने पॉलिटी की लक्ष्मीकांत पूरी पढ़ ली तो मेरा पॉलिटी हो गया। ये नहीं होता। Comprehensive preparation पॉलिटी की अगर मैं बात करूं तो आपको Prelims मेंस पूरा कैटर करना पड़ता है। अब उसमें आपका Current Affairs भी आएगा, आपके उसमें Mains Answer Writing भी आएगी, बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, है ना, जो लक्ष्मीकांत में कैटर नहीं होती। अगर मैं और स्पेसिफिक जाऊं तो लक्ष्मीकांत में आपकी पॉलिटिकल थियरीज, Prelims के क्वेश्चन कैटर नहीं होते, आपका Prelims का Current Affairs कैटर नहीं होता, और मेंस तो मैं पर्टिकुलर आइडियोलॉजी के साथ हूँ कि मेंस तो आपका ऑलमोस्ट बिल्कुल नहीं होता if you talk about answer writing aspect from Laxmikanth. तो अगर इतना ही नहीं पता बच्चों को तो उनको कभी कभी वो होता है ना कि sources में ही confidence नहीं है। अब अगर बच्चा डायरेक्शन लेस है और उसके अपने sources पे confidence नहीं है कि यार ये करके मेरा सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो ही जाएगा, तो कहीं ना कहीं वो मोटिवेशन नहीं आता। आप सोच के देखो, आप वो काम कब कंसिस्टेंटली नहीं करते हो जब आपके पास ना वो एक पर्पस नहीं, एक मोटिवेशन नहीं है उसको करने के, यार ये मैं ऐसे ऐसे करूंगा तो मेरा हो ही जाएगा। अगर आपको पता है यार x plus y plus z करके मेरा होने वाला है तो आप क्यों नहीं करोगे, आप करोगे, राइट। तो consistency ना होने का मेजर मुद्दा यही होता है कि या तो डायरेक्शन लेस है या फिर sources में ही confidence नहीं है। Sources में confidence नहीं है तो preparation में confidence नहीं है, preparation में confidence नहीं है तो बच्चा कंसिस्टेंट नहीं रह पाता। इसके बाद जो सेकंड चीज आती है वो आती है discipline की। देखो एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी ना ये लोग नहीं समझते हैं, लोगों को लगता है कि preparation का मतलब दस घंटे पढ़ लेंगे हो जाएगा, वैसा नहीं है। You need to be discipline. अब अगेन मैं बार बार बच्चों को ये बात बोलता हूँ कि discipline होने का मतलब ये नहीं है कि आप दस घंटा daily पढ़ाई कर रहे हैं। Discipline होने का मतलब ये है कि अगर आप आठ बजे उठ रहे हैं तो आप आठ बजे ही उठ रहे हैं, आप नौ बजे ब्रेक लेते हैं तो आप नौ बजे ही ब्रेक लेंगे, आप पाँच बजे शाम को ब्रेक लेते हैं, पाँच बजे, ऐसा नहीं होगा कि कभी साढ़े पाँच बजे ब्रेक ले रहे हो, कभी सात बजे ब्रेक ले रहे हो। तो वो discipline लाना preparation में बहुत इंपॉर्टेंट है, सो that आपका माइंडसेट वर्क करे यार मेरे को पढ़ने बैठना, मेरा पढ़ने का टाइम हो गया। अब जब आपका माइंड ये आपको बोल रहा है daily बेसिस पे कि यार मेरे को नौ बजे पढ़ने ही बैठना है, तो आप बैठने पढ़ने बैठोगे, है ना। बट अगर आप लेथार्जिक हो, नहीं यार कभी नौ बजे पढ़ने बैठ रहा हूँ, कभी छह बजे पढ़ने बैठ रहा हूँ, कभी साढ़े नौ बजे, कभी दस बजे, नहीं होता फिर।
True.
तो consistency के लिए अगर मैं बहुत ब्रीफली बोलूँ ना आपको, सबसे first thing, get a good direction.
Hmm.
Second thing, get your sources finalized and locked.
Hmm.
मतलब आपको फिर भगवान भी आके बोल देना बेटा ये चीज़ हटानी है और रिप्लेस करके दूसरी करनी है, आप नॉट करो उसको। बहुत बच्चे होते हैं कुलदीप, विश्वास मानो, फरवरी मार्च में जाके they will deviate either through some YouTube का बाबा जी और मे बी सम टीचर और maybe something, you know, they will deviate from their own original sources.
हाँ। हम्म। hmm. हम्म।
अब टॉपर भी यही बात बोलते हैं जोर जोर से, भाई sources सेम रखो, sources सेम रखो।
हम्म।
हाँ ठीक है, मल्टीपल रिवीजन्स आपको कैसे करने हैं उसके तरीके अलग होते हैं, but sources should be the same. अब आप sources ही चेंज कर देते हो अपने, है ना, तो that should not be done.
हाँ। हम्म।
तो फर्स्ट थिंग is कि direction होनी चाहिए, sources लॉक कर लो।
हम्म। हम्म।
Third thing is be discipline. मतलब एक अपने डे का शेड्यूल बनाइए और उसको फिर ना रोज सेम टाइम पे फॉलो कीजिए।
हम्म।
बीट आप अपना क्यूमुलेटिव ब्रेक आपको डेढ़ घंटे का पूरे दिन में लेना है, जिसमें आपको पूरा daily कोर्स एक्टिविटी जो भी आप करते हो करो।
हम्म।
How you have to divide, you divide it, फिर उसी टाइम पे आपको चीजें करनी है।
हम्म। हम्म।
That is needed if you want to be consistent, है ना।
Hmm. So, uh, I think he has rightly pointed out. See, तीन चीज़ है। पहला चीज़, most of the students are directionless. दूसरा चीज़ है कि आपके sources finalize नहीं है, आपको confidence ही नहीं है कि कौन से सोर्स को आप पढ़ के निकाल सकते हैं exam. And third thing is your discipline. Now coming back to all the three things, ये जो डायरेक्शनलेस स्टूडेंट्स हैं इनको how do they like go into the right direction, कहाँ से मिलेगी ये राइट direction, कैसे प्रोवाइड होगी? सेकेंड चीज़, क्या sources वो फॉलो करें, what are these sources, sources that they should be following, किससे confidence आ जाए। बाकी I think discipline, most of the this discipline वाला part matters on the students itself, but ये दो पॉइंट पे थोड़ा सा स्ट्रेस करो।
क्वेश्चन बहुत अच्छा है, लेकिन इसका आंसर उतना ही कॉम्प्लेक्स है।
हम्म,
मतलब ये ऐसा ग्रीन और ब्लैक वाला एरिया नहीं है, बहुत ज़्यादा I mean specific चीज़ें हैं। अब कुलदीप मानो अगर कोई बच्चा है जो ऑलरेडी फाउंडेशन करके बैठा हुआ है, अब उसको आगे क्या करना है, उसके sources क्या होने चाहिए, वो बहुत डिफरेंट है।
हम्म, हम्म,
जो बच्चा अभी बहुत स्टार्टिंग है उसके लिए चीज़ें बहुत डिफरेंट है, ठीक है।
हम्म,
दोनों चीज़, बीट direction और be it source finalization, answer remains the same.
Hmm,
Get a good mentor, get a person who understand this exam and get both of them finalized.
hmm,
एक अच्छी direction के लिए source finalization ही जरिया है।
हाँ,
So ultimately if you need a direction, you need to get your sources finalized.
हम्म,
कि भाई मेरे को आंसर राइटिंग के लिए, लेट से Mains के लिए आपको PYQs करने हैं, आपको एक अच्छी टेस्ट सीरीज करनी है।
हम्म,
उससे पहले आप क्या करना है, उससे पहले आपको एक क्या करना है, कंटेंट करना है।
हम्म, हम्म,
अब कंटेंट के साथ आपको क्या करना है, वो आपको आंसर राइटिंग टेक्निक सीखनी है, वैल्यू एडिशन कैसे होगा, आपका प्रेजेंटेशन पे क्या काम करना है, आपको ब्रेनस्टॉर्मिंग पे क्या काम करना है, आपको स्ट्रक्चरिंग पे क्या काम करना है, आपको पार्ट्स ऑफ द क्वेश्चन कैसे डिफाइन करने हैं, आपको थीम्स कैसे आइडेंटिफाई करनी है, टेम्पलेट्स क्या होने चाहिए, इंट्रोडक्शन राइटिंग की स्टाइल क्या है, कंक्लूजन क्या है, नहीं आता तो कैसे एड्रेस करना है, टाइम कैसे मैनेज करना है।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
तो सबसे पहले मैं अभी Mains Answer Writing की बात कर रहा हूँ।
हम्म,
लेट से हमने पहले ये finalize कर लिया कि यार PY की तो मेरे को लगाने पड़ेंगे, एक टेस्ट सीरीज मेरे को देखनी पड़ेगी।
इसके ऊपर आता है कि उसको लगाने के लिए अब मेरे को कुछ कंटेंट होना चाहिए मेरे पास, और सेकंड मेरे पास आर्ट होनी चाहिए, कला होनी चाहिए आंसर राइटिंग की।
हम्म। हम्म। हम्म।
भाई ये सारा कंटेंट अभी बच्चे गलती ये करते हैं कुलदीप कि सब कुछ इन्हें रटना है, और जब तक ये गलती होती रहेगी आप आंसर राइटिंग को मास्टर नहीं कर सकते।
हाँ। तो
There is art of answer writing which has, which has to be integrated with this content in order to you know write those PYQs and the test papers, है ना।
हम्म।
अब इसके ऊपर लेवल आता है कंसेप्चुअल क्लैरिटी का।
हम्म।
कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो जो कंटेंट मैंने बताया उसमें दिक्कत होगी और ये आर्ट समझने में दिक्कत होगी, क्योंकि फिर आपको ये पूरा रटना पड़ेगा, देन आपको नीचे वाली लेयर भी पूरी नहीं होती।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक पूरा फ्लो है, तो कोई गाइड करने वाला होना चाहिए कि भाई कैसे करना है।
हम्म।
ये तो एक मैंने छोटा सा पॉइंट उठाया।
हम्म।
आपको हर चीज में, हर सब्जेक्ट में कि यार पॉलिटी में लेट से आपके पास छ-, सात चीजें हैं करने के लिए।
हम्म।
अ, अगर मैं नाम लूँ, मेरे, मेरे पास बच-, बच्चे आते रहते हैं, तो जनरली जो बच्चों के पास होता है फाउंडेशन की class notes, Laxmikanth, NCERTs, Current affairs, then इसके बाद कोई वैल्यू एडिशन का मटेरियल होता है उनके पास, देन मे बी कुछ समरीज हो गई पा-, Prelims की, देन कुछ मेंस की समरीज हो गई।
हम्म। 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 हम्म।
अब ये सात आठ चीज़ें हो गई।
हम्म।
अब आप ये सारी चीज़ें तो नहीं पढ़ के जाओगे एग्जाम में जब आप फाइनल मेंस का पेपर लिखने जा रहे हो, तो there should be someone who guide you कि भाई करना कैसे है, वरना आप एक दो अटेम्प्ट, सही बता रहा हूँ मैं, इन्हीं चीज़ों में निकल जाते हैं बच्चों के, इन्हीं चीज़ों में निकल जाते हैं कि उसको ना अगर मैं ऑप्टिमाइज नहीं करके, कंसोलिडेट ना करके, इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा हूँ, तो अगर मैं इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा हूँ मेरे मार्क्स नहीं आएंगे, मार्क्स नहीं आएंगे तो रैंक नहीं आएंगे।
हाँ। हम्म। हाँ। True, true, true. हम्म। हाँ।
बहुत सिंपल सी फिलोसॉफी है।
हम्म।
तो I need to implement my concepts in order to ensure that I am not rectifying this cons-, uh, this, this bo-, content.
हम्म। हम्म।
Content का you can take example from our main GS books, समझना कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है तो इसमें दिक्कत होगी, प्लस आपको जो आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग है उसमें दिक्कत होगी।
हम्म। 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 हाँ।
अब इसमें दिक्कत है तो you will always struggle in PYQs in the mains answer writing.
हम्म। True.
तो ये पूरा फंडा है कि get some good mentor and, uh, let me tell you everyone, uh, online what we will do, uh, एक फॉर्म डाल देंगे।
हम्म। Good mentor. Hmm.
I am always available free of cost in order to ensure that you are getting your sources finalized.
Hmm. Hmm.
We are having a very good team, है ना।
Hmm. Hmm.
We do try, uh, you know, we do reach out to students free of cost in order to guide them, in order to help them.
Hmm. Hmm. Hmm.
So that is something which is very much fundamental to Sunya IAS. You can ask our other students also. So we are very open to it, है ना। So if you want to get it done from us, we are always open. But if you can find someone, some bade bhaiya, some topper, or maybe some roommate, or maybe some senior, it is also good. But ensure the hand you are holding, मैं फिर से बोल रहा हूँ, जो हाथ आप पकड़ रहे हो, आपको डिसाइड करना है कि वो हाथ आपका कॉम्पिटेंट है या नहीं है, है ना।
Hmm.
तो please hold a hand, then be on the right direction and get your sources locked and finalized.
I would like to add something here. See, इस प्रिपरेशन में एक चीज़ होती है, खुद एक दो साल गलतियां करके ये चीज़ें सीख लो, या फिर टेक अ होल्डिंग हैंड, कोई मेंटोर है, किसी को एक्सपीरियंस है पहले से, टीचर्स हैं कोई अच्छे, या कोई आपके सीनियर्स हैं जिनके कुछ सालों का एक्सपीरियंस है, उनसे ये गाइडेंस लो, उनसे ये मेंटरशिप करो।
बस ये चीज़ है, जैसे अभी Sugam ने भी पॉइंट आउट करा कि आपको उस हाथ पे पूरा भरोसा होना चाहिए जो हाथ आप पकड़ रहे हो कि यार the person who is guiding me, मैं जितना ये बोला जा रहा है उतना उतना मैं करूंगा, तो have full faith on it. Now see, you are pointing out कि पॉलिटी के लिए छः सात चीज़ें हैं बच्चों के पास। अब जब इतना मटेरियल है, एक और प्रॉब्लम जो बच्चा फेस करता है वो है रिवाइज कैसे करें इसको। So throw some light on it कि how should student consolidate this, कैसे रिवाइज किया जाए, Revision strategy क्या होनी चाहिए।
So you are asking about revision strategy. Like this is the most prominent questions by my students also nowadays.
हम्म,
बस जैसे ही सितंबर आता है रिवीजन का माइंडसेट एकदम ऑन है। बिफोर I proceed मैं आपकी बात में कुछ ऐड करता हूँ कुलदीप, कि सिर्फ यही नहीं है कि आप हाथ पकड़ लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका आपने हाथ पकड़ा है वो आपको वन टू वन टाइम दे पा रहा है या नहीं दे पा रहा।
हम्म, हाँ, ट्रू,
मतलब ऐसा नहीं होता सामने वाले से आप मिले हो, उसने आपको फोन कॉल पे बता दिया हाँ भाई ये कर लो हो गया, है ना।
हम्म,
It should be someone along with you with the entire preparation.
True, true,
तो प्लीज बी माइंडफुल, ठीक है। और अब आता है REVISION STRATEGY पे। तो मेरा ये मानना है, देखिए आपके पास ना पढ़ने के लिए, समझने के लिए लेट से पाँच से छः या सात चीज़ें हो सकती हैं, बट जब मैं बात करता हूँ रिवीजन की, आप सोच के देखिए रिवीजन की सबसे पहले मकसद क्या है रिवीजन का।
हम्म,
रिवीजन का जो मकसद है वो ये है कि आप चीज़ों को एग्जाम टाइम में रिकॉल कर पाएं। अब मैंने थोड़ी देर पहले बोला था कि इस एग्जाम का एक क्वालिटी है कि अगर आपको इसमें रैंक चाहिए तो आपके मार्क्स आने चाहिए। अब मार्क्स ज़्यादा कब आएंगे? लॉजिकली अगर आप सोचेंगे तो मार्क्स ज़्यादा तब आएंगे जब आपने ज़्यादा नंबर ऑफ रिवीजन्स कर रखे हैं, तभी आप रिकॉल कर पाएंगे, तभी आपके मार्क्स में इंप्रूवमेंट होगा। पॉइंट ऑफ कन्वर्जन है वो ये है कि मेरे को मैक्सिमाइज करना है अपने नंबर ऑफ रिवीजन्स को, भाई मैं ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन्स कर पाऊँ, क्योंकि ये कंपटीशन है।
हम्म, हाँ, ट्रू,
अब कंपटीशन में अगर आपने आठ बार रिवाइज किया और मैंने दस बार रिवाइज किया तो there are more chances that I will be able to recall it better.
Better,
अब आते हैं कि ज़्यादा बार रिवाइज कैसे किया जा सकता है। मैंने आपको ये बता दी कि ज़्यादा बार रिवाइज करना ये सॉल्यूशन है, बट कैसे करना है।
हम्म, बेसिक, हम्म,
आप मेरे को एक बात बताइए कुलदीप, आप पढ़ रहे हैं लक्ष्मीकांत से, तो ये मेरा सिंपल आर्ग्यूमेंट है समझाने के लिए।
हम्म, हम्म,
आप पढ़ रहे हैं लक्ष्मीकांत से, आपने भी समझा लक्ष्मीकांत से, मैंने भी लक्ष्मीकांत से समझा पहले जब हम समझ रहे थे कंसेप्ट के लिए।
हम्म, हम्म, ठीक है, हम्म,
अब जब आप रिवीजन की बारी आई, दो तीन बार चलिए पढ़ लिया लक्ष्मीकांत दोनों ने, उसके बाद मैं बात कर रहा हूँ दो तीन बार पढ़ने के बाद आप तो रिवाइज लक्ष्मीकांत से ही कर रहे हो।
हम्म, हम्म,
मैंने इन द मीन टाइम क्या किया, मैंने इन द मीन टाइम उसकी कुछ समरीज बना ली और वो मेरी सिर्फ एक सौ दस, एक सौ बीस पेजेस की समरी है।
हम्म, हम्म, हाँ,
तो आपके पास तो ग्यारह सौ बारह सौ पेज है या हजार पेज है, मेरे पास सिर्फ एक सौ दस पेज है।
हाँ,
आप बताओ आप ज़्यादा बार रिवाइज करोगे या मैं ज़्यादा बार रिवाइज करूंगा?
ट्रू, समरीज जो है तो आप ही करोगे।
मैं, मैं राइट।
हम्म,
तो मुद्दा बस इतना सा है कि अब मेरे को नंबर ऑफ रिवीजन बढ़ाने के लिए चीजों को कॉम्पैक्ट करना है।
हम्म।
और कॉम्पैक्ट करने के और भी आर्ग्यूमेंट्स हैं, क्यों करना है, क्योंकि मेरे को चीजें एग्जाम ओरिएंटेड करनी है।
हाँ।
भाई जो एग्जाम में आएगा मेरे को सिर्फ वो रिवाइज करना है, बाकी अपने फिलर्स वगैरह समझने वाली चीजें मैं साइड हटा के जो आएगा या जो मेरे को लिखना है या जो Prelims में डायरेक्ट आएगा वो मेरे को रिवाइज करना है, बार बार करना है।
हाँ।
अब रिवीजन्स की साइकिल बढ़ानी है, चीजें कॉम्पैक्ट करनी है, मैं यहां तक आ गया।
हम्म।
अब कॉम्पैक्ट करने के तरीके क्या होते हैं, थोड़ा लंबा जाएगा आर्ग्यूमेंट, बट ना वो वो ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हो जाएगा कि कैसे अल्टीमेटली करना है इसको।
हम्म।
अब रिवीजन के तरीके बताता हूं मैं, आप सोच के देखिए, अपने आजू बाजू ऑब्जर्व करके देखिए। या तो कुछ टॉपर्स के आपको फर्रे मिलेंगे, नोट्स फर्रे हैंड रिटन है ना, शॉर्ट करके, बहुत शॉर्ट करके फर्रे, या फिर आप खुद अपने फर्रे बना लो।
हम्म।
भाई बैठो, टाइम निकालो, अपने खुद के फर्रे बनाओ, नोट्स बनाओ अपने हैंड रिटन नोट्स, शॉर्ट में, बहुत शॉर्ट में, मतलब टू द पॉइंट एकदम जो एग्जाम में आएगा वो, कहानी किससे कुछ नहीं, फिलर कुछ नहीं, सीधा सीधा कीवर्ड बेस्ड पॉइंट।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीसरी चीज ये है कि आप बनी बनाई मार्केट से समरीज ले लो।
हम्म। हम्म।
अब इसके अलावा एक और चीज है कि आप बुक को हाईलाइट कर लो। मैंने बोला आप लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हो, आप उस बुक को हाईलाइट कर लो।
हम्म। हम्म।
पहले मैं इधर से डिस्कार्ड करना चालू करता हूं कि हाईलाइट करना कभी कभी यूजफुल क्यों नहीं हो सकता। हो सकता है कुछ बच्चों के लिए यूजफुल रहे, बट कुछ बच्चों के लिए यूजफुल क्यों नहीं रहता, क्योंकि जब आप हाईलाइट कर रहे होते हो ना, आप डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते कि मैं इसको Prelims के लिए रिवाइज करूंगा या मेंस के लिए रिवाइज करूंगा, है ना।
हम्म। नहीं, सही बात है, सही बात है।
और सब्सिक्वेंट रिवीजन्स पे हाईलाइट की जरूरत कम होती चली जाएगी, बट आपका माइंड तो सारी चीजें देखेगा ना, फिर टाइम उतना ही जा रहा है।
हाँ। हम्म।
तो हाईलाइट थोड़ा सा मैं अवॉइड करता हूँ। ठीक है, आप करो, पढ़ने के वक्त हाईलाइट करो, बट सब्सिक्वेंट रिवीजन जो आपके कॉम्पैक्ट रिवीजन होंगे उसमें highlight generally do not work under my opinion. Second चीज आ जाती है, आप खुद के नोट्स बनाओ on the lines of topper.
हम्म।
इसमें चाहिए कुलदीप टाइम।
हाँ।
अगर आप अभी अपना फाउंडेशन कर रहे हैं, 2026, 27, 28 की तैयारी कर रहे हैं मे बी, तो अच्छा ऑप्शन है।
हम्म।
बट अभी हम बैठे हैं सितंबर में, 2025 की आप तैयारी कर रहे हैं, आपने अभी तक लेट से एक सब्जेक्ट के भी नहीं बनाए, तो ये अच्छा ऑप्शन नहीं है, क्योंकि टाइम लगता है ना यार दोस्त।
हम्म। नहीं है। हाँ।
बेटर रहेगा, खुद की लिखी हुई चीज़ याद रहती है। अब कुछ लोग बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल एडवांस होके पता नहीं क्या good note, e note, my note, your note उस पर कर रहे होते हैं, बट पता नहीं हाथ से लिखना है ना यार एग्जाम में, कर लो। थोड़ा मानता हूँ आप टेक्नोलॉजिकली इतने एडवांस नहीं बिहेव कर रहे हो, but this will be utilise more, है ना। और जो लोग बना रहे हैं ऑनलाइन वो ज़्यादा बेटर रिलेट कर पाएंगे यार, कितनी बार आपने उसको रिवाइज कर लिया है अभी तक, है ना, और कर रहे हैं तो ज़्यादा अच्छी बात है। अब अगर टाइम नहीं है तो ये नहीं किया जा सकता, बहुत प्रैक्टिकल बात कर रहे हैं हम लोग। अब आ जाता है लास्ट ऑप्शन कि आप कहीं से कंसोलिडेट नोट्स ले लो, समरीज ले लो।
हम्म।
बहुत इंस्टीट्यूट निकालते हैं, हम भी निकालते हैं, हमारे भी शॉर्ट नोट्स आते हैं Sunya IAS के, फेमस हैं, काफ़ी कॉम्पैक्ट होते हैं, काफ़ी कंसाइज होते हैं, पीवाई क्यू भी इंक्लूड होता है, सारे मेजर मेजर sources भी होते हैं। अब सौ डेढ़ सौ एक सौ पचास पेजेस में सारे मेजर सब्जेक्ट कंपाइल हो जाते हैं। अब दिक्कत क्या है इसकी, इसकी भी दिक्कत बताऊंगा मैं।
हम्म।
दिक्कत ये है कि ये आपने नहीं बनाए हैं और अभी भी आपके जो sources हैं वो डिफरेंट है, बट इसकी एक अच्छाई ये है कि ये उन्हीं sources से बने हुए हैं, लक्ष्मीकांत वगैरह पीवाईक्यू को कंपाइल करके ही बनाया हुआ है, कंपैक्ट है।
हम्म। हम्म। हाँ।
बट ये आपको अपनाने पड़ेंगे, ओन करने पड़ेंगे। कैसे?
हम्म।
आपको इनको कंसोलिडेट करना पड़ेगा।
कंसोलिडेट कर लो।
भाई मेरे को टेस्ट दे रहा हूं मैं पॉलिटी के, मेरे को दस कंसेप्ट ऐसे मिले जो मेरे Prelims के रिवीजन नोट्स में नहीं है, जो सौ डेढ़ सौ पेज के कंसेप्ट नोट्स हैं उनमें नहीं है।
हम्म। हाँ। हम्म।
मैंने क्या किया, ऐड कर लिया।
हम्म।
वापस मैंने लक्ष्मीकांत, अब ऐसा थोड़ी है आप लक्ष्मीकांत दो बार कंपैक्ट लाइक कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए पढ़ेंगे और वो हो जाएगा।
हाँ।
आपको तीन बार रिवाइज करना है, फिर से लक्ष्मीकांत पढ़नी है, फिर रिवाइज करना है तीन बार, फिर लक्ष्मीकांत पढ़नी है। कंसेप्ट बहुत स्ट्रांग रहने चाहिए एंटायर preparation में।
हम्म।
तो जब आप लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं आपको ये रियलाइज हुआ कि यार मेरे रिवीजन नोट्स में ये आठ दस चीजें नहीं कवर हुई for any X Y Z reason, आप वो भी ऐड कर लो।
नहीं है। हम्म। सही बात है।
आप Current Affairs से कुछ मिला वो भी ऐड कर लो, एक्स्ट्रा पेज ऐड करो, ऊपर हेडिंग में डालो, जो आपको करना है आप वो करो, but you add and you make sure you own those compacted notes and that will do the wonder.
हम्म। hmm. hmm. Hmm.
Now कहानी यहाँ पे खत्म नहीं होती है। If you are smart enough you will realise कि उसमें ऐड करने के बाद भी now you have an option to highlight it further.
हाँ।
अरे भाई मैं उस डेढ़ सौ पेज में भी हाईलाइट करके I can make sure that I am reducing my revision time ना।
हाँ।
So that will be a way more smarter thing.
हाँ।
So that is the right strategy. So just to brief you, brief everyone कि भाई ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अपने ही नोट्स बना के रिवाइज कर सकते हैं, आपको मार्केट से समरीज ही लेनी है।
हम्म।
Totally depends on preparation level, it totally depends on you know time you have, it totally depends अभी आपने कितनी बार कर रखे हैं, आपने कितने अटेम्प्ट दे रखे हैं।
हम्म।
भाई चार अटेम्प्ट दे रखे हैं तो आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी काफी अच्छी होगी, है ना।
हम्म।
तीन अटेम्प्ट दे रखे हैं तो अगर आपने ढंग से पढ़ रखा है हर अटेम्प्ट में तो, तो वहां पे एक अलग strategy होगी।
हम्म।
तो again in this also get a good advice from the mentor and you know get it done.
hmm. Hmm.
But please avoid main books for the revision purpose. Use the main books for the conceptual clarity. मैंने बताया रिवीजन की साइकिल होगी, कंसेप्ट की भी साइकिल होगी, तो use the main books for the conceptual clarity, but there should be something with no you can revise thing multiple times in a compacted manner.
हम्म। Hmm. So I think थोड़ा ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हुआ होगा आप लोगों को, मतलब काफी क्लियरली ही हैज डिटेल्ड में सारा कुछ बता दिया है। But I think Sugam, there might be many students who want to interact with you one on one, कि आप उनका डॉक्टर बन के उनकी प्रॉब्लम डायग्नोस करो, कहाँ वो गलत जा रहे हैं। So can they come and meet you?
Uh, any time, at, uh, especially at Delhi offline office.
Hmm.
So I'm mostly available at offline office unless until I'm having my class.
Hmm. Hmm. Hmm.
If I'm having my classes, so counselors will notify the student when I'm available.
Hmm. Hmm.
इधर आके आपको कोई अपॉइंटमेंट नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, just get walk in, sit in front of us and you know talk with us.
Hmm. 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 Hmm.
वैसा है। और सिर्फ ज्ञानबाजी नहीं होगी, सिर्फ हवाबाजी नहीं होगी।
Hmm.
We will tell you the practical approach, we will diagnose you like anything.
Hmm. Hmm.
थोड़ा डर लग सकता है, थोड़ा confidence भी आ सकता है, बट एक चीज फॉर श्योर होगी कि you will be on the right path, hundred percent.
Hmm.
So I think, uh, that is all for today, and we will drop a form link here in the description box. So if you want to connect with Sugam sir or any of the Sunya IAS team members, you can just fill up the form. Now that is all for today. Thank you. Thank you everyone.
Thank you.